नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं लेकर आया बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी। स्टोरी का टाइटल है हॉट एंड कोल्ड ब्रेड, गर्म और ठंडी रोटी। ब्रेड, चपाती, रोटी के लिए हम यूज करते हैं। तो देखते हैं ठंडी गर्म रोटी का यहाँ पे स्टोरी से आ, क्या हमें शिक्षा मिलती है और ऐसे क्यों कहा गया है, इसका टाइटल ऐसे क्यों रखा गया है। तो लेट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी translation. सबसे पहला सेंटेंस यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, There was a young man named Ashok. एक नौजवान, यंग मैन या नवयुवक, नौजवान अशोक नाम का था। ठीक है, अशोक नाम का एक नौजवान था, ऐसे होगा। He was very lazy and always avoided work. वह बहुत आलसी था, ठीक है, और ऑलवेज यानी हमेशा, अवॉइडेड, अवॉइड करना यानी टालना या फिर नहीं करना वर्क, और काम को हमेशा टालता था। He did not do anything except eating and drinking. वह did not do यानी नहीं करता था, एनीथिंग यानी कुछ भी, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का इसे एक्सेप्ट नहीं बोलेंगे, एक्सेप्ट बोलेंगे। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट यानी होता है के सिवाय, किसके सिवाय, ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, खाने और पीने के सिवाय वो कुछ भी काम नहीं करता था। क्लियर हो गया यहां तक के? आगे देखते हैं। His mother was very old. उसकी मां बहुत बूढ़ी थी, बहुत बूढ़ी थी। ओल्ड पुराना भी होता है और बूढ़े के लिए भी हम ओल्ड का यूज करते हैं। एंड और फादर हैड एक्सपायर्ड, हैड के साथ एक्सपायर का थर्ड फॉर्म एक्सपायर्ड यानी पास्ट परफेक्ट टेंस, दिया था, लिया था, चुका था, चुके थे, इस प्रकार से। और ठीक है, आ, उसके पिता मर गए थे, ठीक है, उनकी मृत्यु हो गई थी। तो गया था, गई थी, मैंने बताया ना आपको, तो मृत्यु हो गई थी या मर गए थे, जो नॉर्मल हम बोलते हैं। Both the mother and the son were living on the money left by Ashok's father. Both यानी दोनों, the mother and the son यानी माता और बेटा, माँ और बेटा, वर लिविंग रहते थे या फिर वो क्या कर रहे थे, रह रहे थे, इस प्रकार से, ठीक है। ऑन द मनी यानी यहां लिविंग का मतलब क्या होगा, जैसे हम बोलते हैं ना जिंदा रहना, है ना, तो वर लिविंग यानी जी रहे थे, इस प्रकार से बोलेंगे। ऑन द मनी यानी ऑन यानी पर, द मनी यानी रुपयों पर, left by Ashok's father, left यानी छोड़ा गया था, है ना, बाई यानी द्वारा, अशोक्स यानी अशोक के फादर यानी पिता, अशोक के पिता द्वारा जो पैसा छोड़ा गया था उस पर वो क्या कर रहे थे, जी रहे थे दोनों माँ और बेटे। अब यहाँ पे देखते हैं अशोक वो बेटे का नाम होगा, सीधी सी बात है। फिर क्या हुआ, His mother tried her best to change her son's ways. अब, अब यहां तक देखते हैं। हिज मदर उसकी माँ, ट्राइड यानी कोशिश करती थी, ट्राई टी आर वाई ट्राई यानी कोशिश करना, ट्राइड यानी कोशिश करती थी, हर बेस्ट यानी अपनी पूरी कोशिश करती थी, टू चेंज यानी बदलने के लिए, हर सन्स वेज यानी उसकी, उसके बेटे की रास्ते, वेज यानी होता है रास्ते या फिर तरीका, ठीक है, बेटे की तरीका, बट ऑल इन वेन, लेकिन सभी व्यर्थ था। क्या था? सभी व्यर्थ था। वेन यानी होता है व्यर्थ होना, ये गाड़ी वाला वेन नहीं है, ये वेन यानी होता है व्यर्थ होना, वो तो वी एन होता है वेन। तो यहाँ तक क्लियर हो गया आपको कि भाई कोशिश करना चाहती थी, उसका जो जीवन जीने का तरीका था लेकिन वो बदलना चाहती थी, लेकिन सब व्यर्थ था। एट लास्ट अंत में, she thought of his marriage, उसे विचार आया, थॉट यानी वो सोची, विचार आया, ऑफ हिज मैरिज यानी उसकी शादी की, कि भाई इसकी शादी करा देती हूँ। शी थॉट उसने सोचा, दैट कि आफ्टर मैरिज शादी के बाद, मैरिज यानी शादी, आफ्टर यानी के बाद, शादी के बाद, हिज सन उसका बेटा, would mend his ways, would यानी करेगा, क्या करेगा, मेंड यानी सुधार करेगा या सुधारेगा, हिज वेज यानी उसका रास्ता या फिर अपना रास्ता, हिज मैंने बताया था आपको अपना उसके दोनों के लिए यूज करते हैं, वो अपना रास्ता या अपना तरीका, वेज यानी तरीका क्या करेगा, सुधारेगा। कई लोग बोलते हैं ना शादी करवा दो सब सुधर जाएगा, उसी टाइप से वो भी सोची शादी कराने से, तो वेज यानी क्या होता है, रास्ता भी होता है और तरीका भी होता है, तो अपना तरीका सुधारेगा ऐसे सोच के उसने क्या की, शादी के बारे में सोची। फिर क्या हुआ, she got her son married, उसने गॉट यानी कर दिया, हर सन मैरिड यानी अपने बेटे की शादी कर दी। But even then he remained the same, लेकिन इवन देन यानी यहाँ तक कि ही रिमेन्ड यानी वह बना रहा, रिमेन्ड यानी वैसा ही रहना, बने रहना, द सेम यानी वैसा ही, वैसा ही बना रहा। शादी के बाद भी वैसी आलसी था, कुछ काम धाम नहीं करता था, केवल खाना पीना करता था। फिर क्या हुआ, लास्टली अंततः आखिरकार, her mother thought out a plan, उसकी माँ ने thought out, sorry thought out a plan यानी उसकी माँ ने एक योजना बनाई, योजना के बारे में सोचा, प्लान बनाना तरीका बदल, तो उसने एक ट्रिक अपनाई, योजना बनाई। फिर क्या हुआ, वेन एवर, वेन एवर यानी जब कभी, जब कभी है ना, she serve the food to her son, वह उसकी माँ है ना, सर्व्ड यानी परोसती थी, द फूड भोजन को, खाने को, टू हर सन यानी अपने बेटे को जब भी भोजन परोसती थी, शी सेड वो कहती थी, क्या कहती थी देखिए, ईट द कोल्ड ब्रेड, ठंडी रोटी खाओ। गरम गरम रोटी बनाती थी लेकिन क्या बोलती थी, ठंडी रोटी खाओ। But Ashok did not understand anything, लेकिन Ashok did not understand, understand यानी होता है समझना, डिड नॉट यानी नहीं, है ना, तो नहीं समझता था, अशोक नहीं समझता था, एनीथिंग यानी कुछ भी, नॉर न ही, नॉर यानी न ही, he asked about it from his mother, और न ही वो, ही आस्क्ड यानी वो पूछता था, अबाउट यानी के बारे में, इट यानी उसके बारे में, जो बोलते थे ना रोटी, उसके बारे में ना अपनी माँ से पूछता था, फ्रॉम हिज मदर, फ्रॉम यानी से, हिज यानी उसकी, मदर यानी माँ, यानी अपने माँ से इसके बारे में पूछता भी नहीं था और ना ही समझ पाता था। वन डे एक दिन, while she was going somewhere, while यानी दौरान, उस दौरान यानी जब, इस प्रकार से जब, she was going वो जा रही थी, समवेयर यानी कहीं, ठीक है, कहीं जा रही थी उसकी माँ। She said to her daughter in law, आगे लिखा होगा डॉटर इन लॉ ही होगा, डॉटर तो होगी नहीं क्योंकि बहू है, तो she said उसने कहा, टू हर यानी अपनी, उसकी होगा लेकिन यहाँ पे पता ना आपको, डॉटर इन लॉ देखिए लिखा हुआ है, अपनी बहू से कहा, जब उसकी माँ जा रही थी तब उसने क्या कहा देखिए, व्हेन अशोक कम्स बैक, जब अशोक कम्स यानी आता है, बैक यानी वापस, अब कम्स ये प्लूरल नहीं है कम का, कम्स ता है ती है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम क्या करते हैं, ऐसे ये जुड़ता है, ता है ती है, वही वाला सेंटेंस है। जब अशोक वापस आता है, serve the food to him, serve यानी परोसना, द फूड भोजन को, टू हिम उसे, उसे भोजन परोसना, बट लेकिन don't forget to say eat the cold bread, लेकिन डोंट यानी डू नॉट होता है उसे डोंट बोलते हैं, मत करना, फॉरगेट यानी भूलना मत, टू से यानी कहने के लिए, ये कहना मत भूलना कि ईट द कोल्ड ब्रेड, ठंडी रोटी खाओ। अपना तो बोलती थी, अब बहू को भी बोल के जा रही कि मैं जा रही हूँ, लेकिन ऐसे ही बोलना जब वो आएगा तो परोस देना, लेकिन बोलना ठंडी रोटी खाओ। देखिए भाई ये भी सस्पेंस टाइप से लग रहा है क्या ठंडी रोटी। अकॉर्डिंगली, अकॉर्डिंगली यानी के अनुसार, ठीक है, अकॉर्डिंगली यानी उनके अनुसार, उसकी माँ बोली थी उसके अनुसार, व्हेन अशोक कम होम, जब अशोक घर आया, ठीक है, अब कम्स होता तो आता है ऐसे बोले, कम होम यानी घर आया, his wife serve food to him and said eat the cold bread, उसकी पत्नी ने परोसी, ठीक है, भोजन परोसी, टू हिम यानी उसे, एंड सेड और कहा, ईट द कोल्ड ब्रेड, ठंडी रोटी खाओ, जैसे सासू माँ ने कहा था वैसी बात मानी। हियरिंग इट ऐसा सुनकर, हियरिंग इट यानी ऐसा सुनकर, Ashok became very angry, Ashok became यानी हो गया, वेरी एंग्री यानी बहुत क्रोधित, बहुत गुस्सा हो गया। Earlier he heard these words, earlier यानी इससे पहले, अर्लियर यानी पहले, ही हर्ड उसने सुनी थी, हियर नहीं बोलेंगे हर्ड बोलेंगे, पास्ट टेंस हियर का पास्ट टेंस हर्ड होता है। उसने सुनी थी दीज वर्ड्स यानी इन शब्दों को, फ्रॉम हिज मदर, अपनी माँ से, जो रोटी वाली बात है अपनी माँ से सुनी थी। But now his wife also had started saying them, लेकिन अब उसकी पत्नी, हिज वाइफ यानी उसकी पत्नी, ऑल्सो यानी भी, उसकी पत्नी भी हैड स्टार्टेड, तो मैंने बोला किया था, कर दिया था, तो हैड स्टार्टेड यानी शुरू कर दिया था, स्टार्ट का थर्ड फॉर्म स्टार्टेड, ये भी पास्ट परफेक्ट टेंस, शुरू कर दिया था, सेइंग देम यानी वैसा कहना, उसकी पत्नी ने भी शुरू कर दिया, ठंडी रोटी खाओ। He asked the reason for it and said it, sorry said in anger, उसने पूछा, द रीजन यानी कारण, भाई ऐसे बोलने का कारण क्या है, क्यों बोलते हो, फॉर इट यानी उसके लिए, एंड सेड इन एंगर और कहा, इन एंगर यानी गुस्से में कहा, दैट की while the breads are hot, while यानी जबकि, द ब्रेड्स आर हॉट रोटियाँ गर्म हैं, है आर है, है इज यानी है और है प्लूरल बहुवचन, ये हिंदी में थोड़ा पता होगा बहुत से लोगों को कि रोटियाँ गर्म हैं। Why she had used the word cold, why क्यों, she had used वो यूज करती है, उपयोग करती है, ठीक है, द वर्ड कोल्ड यानी कि ठंडी, भाई जब रोटी गर्म है तो उसने ये वर्ड यूज क्यों किया, ठीक है, क्यों किया होगा, क्योंकि देखिए हैड यूज यहाँ पर भी थर्ड फॉर्म आ रहा है हैड के बाद, तो किया था इस पास से किया बस बोलेंगे तो भी चले, किया है नहीं बोलेंगे, ठीक है, कि उसने ठंडी, जो ठंडा शब्द है वो यूज क्यों किया। हिज वाइफ सिंपली सेड, उसकी पत्नी ने सिंपली यानी बहुत सरलता से कहा, सिंपल सरल तरीके से कहा, दैट की his mother had directed her, उसकी माँ ने, हैड डायरेक्टेड यहाँ पर भी किया था ऐसे आएगा, ठीक है, क्या किया था, डायरेक्टेड यानी होता है, बोलते हैं ना दिशा निर्देश देना, यानी जो कहा था इस प्रकार से उसे डायरेक्टेड बोलते हैं, ठीक है, तो उन्होंने दिशा निर्देश दिया था, हर यानी उसे, उसे ऐसा करने को कहा था, दिशा निर्देश दिया था, टू से कहने के लिए, लाइक दैट यानी उसके जैसा, लाइक दैट यानी वैसा, ठंडी रोटी खा लो ऐसे कहने के लिए मेरी आपकी माँ ने ही मुझे दिशा निर्देश दिया था, यानी कहा था ऐसे करने के लिए। So he should ask his mother for the reason, तो ही शुड यानी उसे चाहिए, क्या चाहिए, आस्क यानी पूछना चाहिए, उसे पूछना चाहिए हिज मदर अपनी माँ से, फॉर द रीजन कारण के लिए, यानी क्या कारण था अपनी माँ से पूछना चाहिए। तो शुड यानी कुछ चीज करना चाहिए, तो हम उसके लिए शुड का यूज करते हैं, ठीक है। तो अब ठीक है, उसने बोल दिया भाई अपनी माँ से पूछना चाहिए, मेरे से क्या पूछ रहे हो। फिर, फिर क्या हुआ देखिए, इन द इवनिंग शाम में या शाम के समय, When his mother come home, जब उसकी माँ केम होम, सॉरी केम यानी आई, होम यानी घर, घर आई, कम प्रेजेंट टेंस है, केम यानी आई। She asked her daughter, उसने पूछा अपनी डॉटर इन लॉ, ससुर से, सॉरी किससे, बहू से, ठीक है। मदर इन लॉ यानी सास, फादर इन लॉ यानी ससुर, डॉटर इन लॉ यानी बहू, और सन इन लॉ यानी दामाद, ठीक है। तो अपनी बहू से पूछी, इफ, इफ यानी की भी होता है, ठीक है, यदि भी होता की, की she had given the food to her son, कि उसने अपनी मतलब बेटे को, उसके बेटे को भोजन दिया था। यहाँ पर भी had give gave given third form, तो दिया था, लिया था। देखिए पास्ट परफेक्ट टेंस का तो मतलब पूरे भर भर का यूज हुआ है यहाँ पे, देखिए, ठीक है। क्या उसने दिया था, उसने पूछा, तब उस क्या बोल रही है देखिए, she said that, उसने कहा कि ही did not eat, उसने नहीं खाया, द फूड, भोजन को नहीं खाया, एंड गॉट वेरी एंग्री, और गॉट हो गया वेरी एंग्री, और बहुत गुस्सा हो गया, नहीं खाई रोटी और बहुत गुस्सा हो गया। Ashoka's mother went to her son, sorry Ashok से लिखा हुआ ना, अशोका ऐसा नहीं लिखा, अशोक्स मदर, अशोक की माँ गई, वेंट यानी गई, गो यानी जाना, टू हर सन अपने बेटे के पास, एंड आस्क्ड और पूछी, why he did not eat food, why यानी क्यों, ही did not उसने नहीं खाया, ईट फूड यानी भोजन नहीं किया या भोजन नहीं खाया। हर सन सेड, उसके बेटे ने कहा, मदर माँ, you always say, आप हमेशा कहती है, ईट कोल्ड ब्रेड, ठंडी रोटी खाओ, वाइल जबकि serving the food, sorry while यानी यहाँ पे जबकि नहीं, वाइल यानी दौरान, ठीक है, सर्विंग द फूड यानी भोजन परोसने के दौरान या भोजन परोसते समय, तो वाइल यानी जब भी होता है, जबकि भी होता है, के दौरान भी होता है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। तो भोजन परोसने के दौरान आप ऐसे क्यों बोलती हो ठंडी रोटी खाओ। Your daughter in law also said the same words, आपकी बहू ऑल्सो यानी वो भी सेड कहती है द सेम वर्ड्स, ऐसे ही वाक्य, ऐसे ही शब्द कहती है जो आप बोलती हो। बस लास्ट पेज है। बट आई सॉ एवरीथिंग, लेकिन मैं सब चीज मैंने क्या किया, देखा, दैट की द ब्रेड्स वर हॉट, रोटियां गर्म थी, वर यानी थी, हॉट यानी गर्म, रोटियां गर्म थी। वाई इज इट सो, ऐसा क्यों, ठीक है, ऐसा क्यों। हर मदर आस्क्ड हिम, उसकी मां ने उससे पूछा।
Tell me what a cold bread is. Tell me मुझे बताओ, व्हाट अ यानी क्या है, अ कोल्ड ब्रेड एक ठंडी रोटी क्या है, इज यानी है, ठीक है। तो एक ठंडी रोटी क्या है मुझे बताओ, अपने बेटे से पूछ रहे, जबकि उसके बेटे ने अपनी माँ से पूछा था। अब उसका बेटा क्या बोल रहा है देखिए, द सन रिप्लाइड, बेटे ने रिप्लाइड किया, the bread made in the morning becomes cold in the evening. Roti made यानी जो बनी होती है, इन द मॉर्निंग सुबह बनी होती है, बिकम्स हो जाती है, कोल्ड ठंडी, इन द इवनिंग शाम को, यानी जो रोटी सुबह बनती है जो कि शाम को ठंडी हो जाती है वही ठंडी रोटी होती है। The fresh bread is hot but the old bread is cold. उसका बेटा बता रहा है अपने दिमाग से कि जो ताजी रोटियां होती है, फ्रेश यानी ताजी, ताजी रोटियां इज हॉट गर्म है, बट लेकिन the old bread is cold, पुरानी रोटी ठंडी होती है, ठीक है। ताजी रोटी गर्म होती है, पुरानी रोटी ठंडी होती है, सिंपल सी बात है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे जो बताया वही मेन है। देन हिज मदर सेड, तब उसकी माँ ने कहा, you are eating the bread out, sorry you are eating the bread, तुम रोटी खा रहे हो, आर इज एम आर के साथ आई एन जी रहा हो रहे हो, इस प्रकार तुम रोटी खा रहे हो, out of the money left by your father, out of the money, ठीक है, उन पैसों से, left by your father, left यानी छोड़ा गया था, बाय योर फादर यानी जो तुम्हारे पिता के द्वारा, बाय यानी द्वारा छोड़ा गया था, उन पैसों से तुम रोटी खा रहे हो। Which is old and cold, जो कि, विच यानी जो कि, इज यानी है, ओल्ड पुराना है, एंड कोल्ड और ठंडी है, ठीक है। तुम किसके पैसे से रोटी खा रहे हो? अपने पिता के द्वारा जो छोड़ी गई पैसों से रोटी खा रहे हो। और वो पैसा क्या है? पुराना पैसा है, अभी थोड़ी कमा रहे हैं पिताजी, वो तो कमा के चले गए, छोड़े हैं, तो वो, वो जो रुपए हैं वो क्या है? पुराने भी हैं और ठंडे भी हैं, पुराने हो चुके हैं इसलिए ठंडे हैं। देयरफॉर इसलिए, the bread is also cold, जो रोटी है उस जो ठंडे पैसों से, ठीक है, जो ठंडे पैसे यानी पुराने पैसों से जो रोटी अब तुम खा रहे हो ना, वो भी ऑल्सो यानी वो भी कोल्ड ठंडी है, ठंडे पैसों की रोटी ठंडी है। You do not earn for your livelihood so, you do not earn, तुम नहीं कमाते हो, तुम नहीं कमाते हो, अर्न यानी कमाना, फॉर यानी के लिए, योर लाइवलीहुड सो, लाइवलीहुड का मतलब क्या होता है, हम इसे बोल सकते हैं आजीविका, अपना जो जीवन चलाते हो उसे आजीविका के लिए, ठीक है, इसलिए तो तुम अपनी जो आजीविका चलाते हो इसलिए रोटी क्या है, ठंडी है, तुम खुद कमा के नहीं चलाते हो। आई से मैं कहती हूँ, या फिर मैंने, मैं कहती हूँ, eat the cold bread, am I wrong, कि ठंडी रोटी खाओ, मैं कहती हूँ कि ठंडी रोटी खाओ, एम आई रॉन्ग, क्या मैं गलत हूँ? डब्ल्यू साइलेंट है, केवल रॉन्ग पढ़ेंगे तो आई एम रॉन्ग, मैं गलत हूँ, लेकिन क्वेश्चन मार्क लग गया, यानी कि आपका, आपका ये इंट्रोगेटिव बन गया क्वेश्चन मार्क वाला, तो हम आई एम रॉन्ग की जगह हेल्पिंग वर्ब को पहले ले आते हैं, एम आई रॉन्ग, क्या मैं गलत हूं, इस प्रकार से क्या मैं गलत हूं।
Ashok now had understood the meaning of hot and cold bread, ठीक है। अशोक अब हैड अंडरस्टूड, अब यहां पर भी समझ गया था इस प्रकार से, हैड थर्ड फॉर्म अंडरस्टैंड का, तो समझ चुका था या समझ गया था, द मीनिंग यानी मतलब, ऑफ यानी कि, हॉट एंड कोल्ड ब्रेड, गर्म और ठंडी रोटी की मतलब अब वो समझ चुका था या फिर समझ गया था। The bread of his own earning यानी जो रोटी है, ठीक है, हिज ओन अर्निंग, ओन बोलेंगे, ठीक है, खुद की, खुद की कमाई से, खुद की कमाई की रोटी, would be hot, would be यानी होगी, हॉट गर्म होगी, खुद की कमाई से जो रोटी वो खाएगा ना, जो आएगी वो गर्म होगी। Was what his mother wanted to explain, was जो है ना, वॉज यानी थी, व्हाट हिज मदर उसकी माँ जो, वांटेड चाहती थी, टू एक्सप्लेन समझाना चाहती थी, यानी उसकी माँ क्या समझाना चाहती थी कि जो तुम अपने मेहनत से कमाओगे ना वो रोटी ही गर्म होगी। ही प्रॉमिस्ड हिज मदर, उसने प्रॉमिस्ड यानी वादा किया, हिज मदर अपनी माँ को वचन दिया, वादा किया, टू फुलफिल, फुलफिल यानी पूरा करने के लिए, ठीक है, हिज ड्यूटीज अपने कर्तव्यों को, एंड और कर्तव्य जिम्मेदारी, and to eat hot bread and not the cold bread. और क्या उसने वादा किया कि टू ईट खाने के लिए, हॉट ब्रेड गर्म रोटी खाने की, and not the cold bread और ठंडी रोटी नहीं खाने की। दूसरे में माँ से वादा किया कि भाई मैं हमेशा अब गर्म रोटी ही खाऊंगा, ठंडी रोटी नहीं खाऊंगा। इसका मतलब क्या हुआ कि हमेशा मैं अपने मेहनत से जो कमाई गई पैसे है उससे ही रोटी खाऊंगा। तो भाई वो रोटी क्या है, अभी मेहनत किया अभी पैसा मिला, तो वो रोटी मेरे मेहनत की अभी की है, यानी वो रोटी ताज़ी होगी, गर्म होगी, यानी कि वो जो कमाया हुआ पैसा ताज़ा होगा, गर्म होगा, ना कि पिताजी के पुराने छोड़े हुए पैसों की तरह ठंडी और बासी, ठीक है। तो इससे मोरल क्या मिलती है, moral we should not be lazy and a shirker, ठीक है। वी शुड नॉट हमें नहीं होना चाहिए, नहीं बनना चाहिए, बी यानी होना या फिर बनना, लेजी यानी आलसी, हमें आलसी नहीं होना चाहिए, एंड और अ शिरकर, शिरकर का मतलब होता है कामचोर, हमें आलसी और कामचोर नहीं होना चाहिए। तो भाई ये सभी तो आपको पता ही है कि आलसी कामचोर नहीं होना चाहिए। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके यहाँ वाकई में बहुत पैसे धन दौलत हैं, लेकिन वो उनके तो हैं क्योंकि माता पिता का है ना उनके ही हैं, लेकिन उनके द्वारा कमाया गया नहीं है। उनके माता पिता ने कड़ी मेहनत से, बड़ी परिश्रम से पैसे कमाए हैं, वो उसके बच्चों के काम आ रहे हैं। लेकिन उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, आलस नहीं करना चाहिए। भाई वो पैसे अगर आप ऐसे उड़ाते रहोगे तो पूरे पैसे खत्म हो जाएंगे और आपको काम करना तो आता ही नहीं है। आपको शुरुआत से ही राजा महाराजा की ज़िंदगी जीने आती है, फिर आप भविष्य में बहुत ज़्यादा आपको पछताना पड़ सकता है। इसलिए कभी भी आलसी और कामचोर ना बने। पैसे हैं कोई बात नहीं, पैसे आपके ही काम आएंगे, उसके बाद भी आपको कुछ ना कुछ काम करते रहना, रहना चाहिए सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए। कोई ये ना बोले कि अपने माता पिता के पैसों से मजे कर रहा है, कमा रहा है। कुछ काम कीजिए ताकि लोग ये बोले इतने पैसे वाले होते हुए भी खुद वो काम कर रहा है, मेहनती है, और हम उसे क्या बोल सकते हैं, स्वाभिमानी है। तो भाई स्वाभिमानी बनिए, आलसी और कामचोर नहीं बनिए। तो ये थी आज की स्टोरी, थोड़ी भी पसंद आई हो, समझाने का तरीका पसंद आता हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका स्क्रीनशॉट बहुत जल्दी ही आपको कम्युनिटी टैब में, इसके अलावा फेसबुक पेज में दे दूंगा। आप सभी का दिन शुभ रहे, बहुत बहुत धन्यवाद।